हालो फ्रेंच वालकम यू आल आज मैं आपके जो वीडियो लेकर हो बात करेंगे एक नए बैंक के स्टॉक की मार्केट में नए बैंक का स्टॉक प्रॉफिट्स को समझने की कोशिश करेंगे और आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूब आप तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लाए बैल आकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आते रहे और प्राइस सेक्शन सीखने के लिए आप जॉइन कर सकते हो में बटन में क्लिक करें देखिए प्राइस सेक्शन की सीरीज बहुत इंपोर्टेंट है ल अगर नहीं करते हो तो फिर आपको मेहनत करने की जरूट है प्राइक्तिस में क убийले क्लिक कमेंट के तुरू और प्राइस सेक्शन की स्रेश बैस आपको एक लिर करतेगी लेकिन 90% टाइम आपको लगाना पड़ेगा प्रैक्टिस में आज इस स्टॉक की बारे मैं बात कर रहे हैं उससे पहले थोड़ी दिर पहले हमने फाइजर के स्टॉक को चर्चा करे थी फाइजर के स्टॉक का weekly में हमें two point system देखने को मिला था उसके बाद ये स्टॉक बहुत ही early stages प आप कोगे क्या बात है फाइजर का शेयर यहां पर 4000 के लेवल पर आप खुद देखना भी और आप कोगे क्या बात कर देखे 4000 46 52 6000 इस तरीके से प्राइस एक और अभी हम कहां पर फाइजर के शेयर में देखिए 56 के आसपास पहुचे वे आज जिस बैंक स्टॉक की हम बात क हुआ छोटे स्टॉक ज़रूर है लेकिन देखे कहां पर 20 करोड के आसपास का रिवेन्यू हुआ करता था वह बढ़ता हुआ आप देखे कहां चला गया यह रिवेन्यू 162 करोड प्राफिटी जो लॉस थी स्टार्टिंग के टाइम पर वह प्रॉफिट में कनवर्ट और अब देखे प्रॉफिट को यह बहुत इंपर्टेंड मैं कहुंगा इसको और गैनिक गृफ आपको देखने को मिलने जरह इस शेर को भी देखते हैं फिनो पेमेंट्स बैंक तो इस शेर को जब आप देखोगे फिनो पेमेंट्स बैंक के इसके प्राइस एक्षन को दर्ज होती है तो इस गिरावट के बाद देखें लोज बनते हैं आप क्लियरली देख सकते हैं आपको डाइवर्जेंस देखने को मिल रहा है फिर और पॉजिटिविटी फिर आता है मोमेंटम यहां पर चीज़ें इसकी बदल गई यह लेवल मोमेंटम का लेवल फस्ट ल पर गया देखें इक अभी प्राइस एक रेंज में जा चुका है और यहां पर आप देखोगे एक्वल लोज आपको देखने को मिल रहे हैं जिनको आप कहो गया डवली फॉरमेशन आफ्टर मोमेंटम गीन मोमेंटम पर आने के बाद देखने को मिल रहा है तो यह स्टॉक एक एक ग्रोथ वाला स्टॉक में कहूंगा और इस ग्रोथ स्टॉक के साथ देखें क्या सिचूएशन है अमेजिग है कि निया ग्रोथ है प्राफिटिबलिटी देख रही है आपको और सबसे अच्छी चीज जो मुझे यहां पर देखी वह बिलकल बॉटम पॉइंट से क् पकड़ा जबर्दस मोग पकड़ा आप देख सकते हैं ऐसा लग रहा है कोई बड़ा प्लियर कुछ ना कुछ अक्टिविटी यहां पर कर रहा है अब भड़े प्लियर की अक्टिविटी क्या होगी अकुमिलेशन ऐसा तो है नहीं कि प्राइस बिलकुल आसमान पर है वहां हाई वाल्यूम आप इसको भी देखोगे वाल्यूम इनिश्यल लवल पर बना फिर देखिए अभी फिर लास्ट हपते में फिर से वाल्यूम बना जो की काफी इंप्रेसिव है यानि कि यह स्टॉक के छोटे टाइम फ्रेम को देखेंगे किस तरीके से सिचुएशन चल रही है और जैसे हमने कहा कि मोमेंटम आया था बढ़िया मोमेंटम यहां पर पकड़ा यह लवल आप देखिए जून 2023 में एक पर स्टॉक ने कोई बड़ा मूब नहीं दिया है थोड़ा सा इंप्रेसिव पॉजिटिविटी जरूर है लेकिन बड़ा मूब नहीं दिया एक रें है क्योंकि पहले जो हमारे पास इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन था अब वो हमारे पास इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन का काम कर रहा है तो कहीं न कहीं एक पॉजिटिविटी मैं कहूंगा और एक पॉजिटिव साइकल भी आपको देखने को मिल रही है इस बैंक के और देटेल में बात करें देखिए एक बैंक से क्या एक्स्पक्टेशन होती है है आज की डेट में तो हर बैंक का एक आप जो minimum balance ही देखो ब्राइवेट बैंक के अगर बात की जाए तो अच्छा-कासा minimum balance maintained करना पड़ता है यहां पर वो भी नहीं है, यहां पर वो minimum balance maintain करने की भी जरूरत नहीं है, सीधे जाके आपने phone number दिया account open किया, यानि कि यह क्या है, finopay account आपका open हो जाता है, no minimum balance, consistent account opening, free digital payment using scan and pay, तो आपके सामने यह finopay का, यह digital saving account आपको देखने को मिलता है, current account, saving account, सब कुछ आप इसमें open कर सकते हो, तो कहीं न कहीं, एक digital इंडिया के तोर पर एक नई मैं कहूंगा, मुहिम यहां पर और बाकी आप देखी रहे हो, growth आपको देखी रही है, और एक नदर फिर से देखते हैं, चार्ट के उपर, यह सारी details आपने देखी, तो यह basics हैं, हम क्या करते हैं हमें सा, बड़ energy generate करके, वहाँ पर accumulation देखने को मिलती है, और ऐसी situation में फिर जब रफतार पकड़ता है, तो बहुत ही जबरतस रफतार पकड़ता है, ऐसे कई सारे stocks में आपने देखा होगा, अभी जो कई सारे stocks में आपने देखा होगा, हम कहते हैं आपको, अगर आप practice करोगे, तो definitely यह व practice करो, practice बहुत important है, उसे क्या होता है, आपके दिमाग में data होता है, आपके दिमाग में charts बस जाते हैं, आपके दिमाग में cycles बस जाते हैं, तो यह cycles जो दिमाग में बस जा रहे हैं, जब आप real time पे चीज़ों को देखते हो, execution के बारी आती है, तो easy हो जाता है decision making में, तो क्य आप practice करते हो या नहीं करते हो, again question on you, practice करते हो या नहीं करते हो, बहुत ही simple language में आपके लिए price section की series ready है, बहुत ही साधारन भासा, आपको कोई लाखो हजारो रुपे खर्च करने की जरौत जरौत है, अगर कोई चीज़ खर्च करने की जरौत है, वह है time, और time पैसे से कही ज्यादा valuable होता है, वो धीरे धीरे आपको समझ में आ जाएगा, अगर नहीं आया आप तक तो, although मैं कहूंगा आपको यह CJ पता ही होगी, कि time की value पैसे से कहीं ज्यादा होती है, इसलिए practice बहुत important है, इसलिए market में कोई time देना नहीं चाहता है, क्योंकि time की value ज्यादा है, व आपको समझ में आएगा, असानी से लिए आप time दोगे, wind up करता है फिलाल, वीडियो को उम्मीद करता है, आपको चीज़ा समझ में आएँगे, वीडियो अचला करता है, शेयर जरूर कीज़े, like कीज़े, price action सेखते रहिए, practice करते रहिए, and thank you, thank you for watching the video.